अधीर अधिर्ण चोद्री जी अधिर्णिया महादाय अधिर्णिया प्रदानोंति जी सदर्ण के सामने आपका बार्ण आप पेश कर दिये हैं तो उनसे और नया कुछ जुरूने का जुरूरत नहीं है फिर भी कोटा एक कोचिंग इंसिटूट जैसा है खोटा की कचुरू भी बहुत मसूर होते हैं तो आप इस हाउस को जैसे खिचुरी ना बने इसलिए कचुरी की तरह स्वाविस कुछ हमें आप उपहार देंगे हर वाट ये आप से बहुत बड़ा उमीद है हमारा आप एक सोसल वार का तो है पुर्धानमंदी जी कही चुका है इसकी इलावा आप एक एगरिकल्चरिस भी हैं आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में किसानों की हाला बड़ी बुरी होते जा रहे हैं हर रोज 36 किसान की खुदकुशी हो रहे हैं तो इससे बचाने के लिए आप जोरूर अपना पहल करेंगे माने सदश्य है जब आपके दल के नेता बोल रहे हैं तो शादाए कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से हिंदुस्तान की आम नगरी की तरफ से और हम सब की तरफ से ये पत्पे आशिन होने के लिए आपको हम सब अभिनंदन ब्यक्त करता हूं साती साथ हिंदुस्तान की जनता 90 क्रोर हमारे भोटर थे आप अच्राज होंगे सारे योरोप और आफ्रीका महादेश मिलाके जितने आबादी होते हैं उससे ज़्यादा भ और इससे और एक अच्राज की बात ये कि माले गाउं जैसे उरनाचल पुदेश की अंजयो डिस्टिट में एक गाउं है जहां एक ही भोटर है ओ भोटर के लिए उनके भोट कलेश्टन करने के लिए छे ओफिशियल्स दो दिन हील में ट्रेकिंग करके और छे किलोमीटर र तो इस दित प्रेकिंग को एसा भी बाता हूँ कि हमारे पार्टी की नियद बरा साफ है हम डिबेट डिसेंट और डिसीशन में एकिन रखते हैं भरोसा रखते हैं लेकिन हमें हमारा जो मौका ये मौका हमें मिलना चाहिए और पौरलमेंट की तरही रच्छा करना आपका जिमिभारी होते हैं क्योंकि you are the presiding officer of this house you are the custodian of this house not only that according to Nehru you represent the house, represent the freedom, represent the nation so the dignity of the chair is well mean by you also sir एक छीज आपको ध्यान में मैं लाना चाहते हैं कि पिछले दिनो जो बिधाक याँ पारिस होते थे ये बिधाक को scrutinize करने के लिए standing committee में ज़्यादा बिधाक को नहीं भेजा जाता था ये आपको सब्सक्राद देखना परेगा ये भी house के गरिमा होते हैं दूस्ती तरफ दूस्ती तरफ ज़्यादा से ज़्यादा और्डिनेंस की रास्ता अपना ये भी ठीक नहीं क्यूंकि सेर्ड पर्लमेंटरी डेमोक्राशी में एक स्कूटीनी होना चाहिए एक छेट ब्याद डिस्कसन होना चाहिए सारे स्टेक होल्डर्स को बुलाना चाहिए सेर्ड मैं कॉंग्रेस पार्टी की जब प्राइमारी मेंबर्शीव लेने गया तो हमारा प्राइमारी मेंबर्शीव की जो सपत पत्र थी उसमें लिखा गया था ये कोई अगर कॉंग्रेस मेंबर अगर होने चाहते हैं तो उनको पार्लमेंटरी डेमोक्राशी को और मजबुत करने के लिए सपत लेना परेगा तो जिस दिन से हम लोग कॉंग्रेस पार्टी की सुरुवत की है प्राइमरी मेंबर्सिप की जरीए उसी दिन से हम ये पार्लमेंटरी डेमोक्राशी को चूज सर्दूरूस करने के लिए सपत ले चुके हैं और इसी सपत के साथ ही अगले दिन हम पार्लमेंटरी को चूज सर्दूरूस रहने के लिए हमारी तरफ से जितना हद तक जाना चाहिए हम जाने के लिए कभी हम इसको हम नकारेंगे नहीं हम हिच्किचाई करने ही करेंगे सिब मैं ही प्रधानमंतिजी को और आप सबको एक छोटे से मैं आपको सबको ध्याना करशन करना चाहते है प्रधानमंतिजी बाहर कहते है कि अभी पक्स और बिपक्स नहीं होगा सिब निक्सपक्स होगा बड़ा अच्छा कॉंसेप्ट है लेकिन ये जो पार्लमेंटरी सिस्टेम है हिंदुस्तान की ये माल्टी पार्टी डिमोक्रासी है तो पक्स बिपक्स के साथ बहुपक्स नहीं रहेंगे सिब आपको निक्सपक्स नहीं होगा से आप इसे बिपक्स होना सकते क्योंकि ये चेयर इंपर्शियल चेयर होते हैं ये जब सफ़त लेने शुरू हो गए थे तो कहीं जैसी राम कहीं अल्लहु अकबर कहीं जैकली ये तरी किसी जो नजारा पेश होता है इसके ही नहीं था ये मैं अब डिक्तिकत उसे कह रहा हूँ लेकिन ये मरियादा की सवाल है साउस की सेर ओही राम जो दस्टब की बेटा ओही राम जो गर-घर में लेटा ओही राम जगत पसेरा ओही राम सबसे नहीं आरा और दूस्तरी तरह दी कहते हैं कि ला इलहिल्ला लाहु महम्मद रसुल्लाहु तो सेर हमें इस तरी की समाज बनाना चाहिए जब एक छोड़े से बात कहता हूँ जब मुल्ला को मस्जीद में राम नजर आए जब पुजारी को मंदिर में रहमन नजर आए दुनिया की सूरत बदल जाएगी जब इनसान को इनसान में इनसान नजर आए शैड अंतिम में सैड मैं आपके लिए कुछ मांगता हूँ प्राइमिर्शाब भी मांगा था मैं भी मांगता हूँ खुदा से क्या मांगू तेरे वास्ते सडाक फुषियों से भरे हो तेरे रास्ते हती तेरे चेहरे पे रहे इस तरह खुजबु फूलों के साथ रहती है जिस तरह जन्न बाद